Hello everyone and welcome to LEARNEVERYTHING। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, क्योंकि आने वाली वीडियोस में मैं आपको पूरा एनसीईआरटी सिलेबस कराने वाली हूँ।
तो आज की इस वीडियो में हम class 8 की बुक IT SO HAPPENED का चैप्टर फर्स्ट how the camel got his hump को पढ़ेंगे, यानी कि ऊँट ने कैसे कूबड़ पाया। तो चलिए बिना वक्त गवाए हम इस चैप्टर को शुरू करते हैं। कहानी की शुरुआत तब होती है जब ये दुनिया नई थी और जो जानवर थे उन्होंने इंसानों के लिए काम करना शुरू किया था। तब वहाँ पर एक ऊँट था जो रेगिस्तान के बीच में रहता था, क्योंकि वो कोई भी काम नहीं करना चाहता था। वो लकड़ियों को खाता था, कांटे वाली झाड़ियाँ खाता था और छोटे-छोटे कांटे भी खाता था। और जब भी कोई उस ऊंट से कुछ बोलता था तो वो ऊंट बस यही बोलता था, हम, और इसके अलावा वो कुछ भी नहीं बोलता था। सबसे पहले सोमवार की सुबह उसके पास एक घोड़ा आया। उसकी पीठ में कांठी बंधी हुई थी और उसने ऊंट से कहा कि तुम भी हमारी तरह तेज-तेज चलो और तुम भी काम करो। तो ऊंट उससे कहता है हम, क्योंकि वो इस शब्द के अलावा कुछ भी नहीं कहता था। फिर वो घोड़ा वहां से चला जाता है और ये सारी की सारी बात इंसान को जाकर बता देता है। फिर एक कुत्ता उसके पास आता है, उसके मुंह में एक लकड़ी होती है और वो ऊंट से कहता है, कैमल ओ कैमल, आओ उठो, और जैसे मैंने ये लकड़ी अपने मुंह में उठाकर रखी है वैसे ही तुम भी आकर इसको पकड़ो और उठाओ। लेकिन ऊंट फिर से वही कहता है हम, और फिर वो कुत्ता भी वहां से चला जाता है और ये बात वो इंसान को जाकर बता देता है। फिर इसके बाद एक बैल उसके पास आया और उस बैल के गले में एक लकड़ी का हल था और उसने ऊंट से कहा कि आओ और हमारे साथ हल जोतने का काम करो। तो ऊंट ने फिर से वही कहा हम, और फिर वो बैल भी वहां से चला गया और उसने ये बात जाकर इंसान को बता दी। फिर जब दिन खत्म हुआ तो जो इंसान था उसने घोड़े को, कुत्ते को और बैल को बुलाया। फिर इंसान ने कहा कि मुझे तुम तीनों के लिए बड़ा अफसोस है, लेकिन ये जो हम्प नाम की चीज है, यानी कि जो ऊंट रेगिस्तान के अंदर है वो कोई काम नहीं कर सकता, नहीं तो वो यहाँ पर होता, इसलिए मैं उसे अकेला छोड़ देना चाहता हूँ और तुम लोगों को उसकी वजह से दोगुना काम करना पड़ेगा, यानी कि उसके हिस्से का काम भी तुम लोगों को ही करना होगा। इस बात पर तीनों बहुत नाराज हो गए और उन्होंने रेगिस्तान के किनारे पर एक पंचायत की। उस पंचायत में ऊंट मुंह चबाते हुए, मुंह चलाते हुए आया और वो उन तीनों पर हंसा और फिर हम कहते हुए वहां से चला गया। तभी वहां पर एक जिन आया जो सारे रेगिस्तान का मालिक था।
और वो वहां पर घूमते हुए धुएं की बादल की तरह आया। फिर घोड़े ने कहा, क्या किसी के लिए बेकार में पड़े रहना सही है? तो जिन ने कहा, बिल्कुल नहीं। तो फिर घोड़े ने कहा, एक चीज है तुम्हारे रेगिस्तान के बीच में जिसकी लंबी गर्दन है और लंबी टांग है, और उसने सोमवार की सुबह से जरा सा भी काम नहीं किया है और ना ही वो हमारी तरह तेज चलना चाहता है। तो जिन एक आह भरते हुए कहता है, अरे वो, वो तो ऊंट है मेरा, तो उसका क्या कहना है इस बारे में? तो बैल कहता है कि वो बस हम कहता है और वो खेत में कोई भी काम नहीं करता है। तो जिन ने कहा, बहुत अच्छा, तो अब मैं उससे बहुत हम करवाऊंगा, बस तुम एक मिनट का इंतजार करो।
इसी के साथ हमारा पार्ट वन समाप्त होता है। अब पार्ट टू में हम देखते हैं कि आगे क्या होता है। इसके बाद जिन धूल में घूमते हुए बादल की तरह वहां पर चले जाता है जहां पर ऊंट होता है, और देखता है कि जो ऊंट है वो अपने आप को तालाब के पानी में देख रहा है। फिर जिन ने उससे कहा, मेरे दोस्त, मैं तुम्हारे काम ना करने के बारे में क्या सुन रहा हूँ। फिर जिन ने अपने दोनों हाथों को अपनी ठुड्डी में लगाया और वो वहीं पर बैठ गया, जबकि जो ऊंट था वो अपने आप को तालाब के पानी में देख रहा था। फिर जिन ने ऊंट से कहा कि तुमने सोमवार की सुबह से ही कोई काम नहीं किया है, तो इसलिए मैं तुम्हें एक्स्ट्रा काम दे रहा हूँ। इसके बाद जिन उन तीनों कामों के बारे में सोचने लगता है। तो ऊंट फिर से कहता है, हम। फिर जिन ऊंट से कहता है कि अगर मैं तुम्हारी जगह पर होता तो मैं ये बात दोबारा कभी नहीं कहता, और तुम ये बात कई बार कह चुके हो। मैं तो बस यही चाहता हूँ कि तुम बस अपना काम करो। लेकिन इसके बाद भी ऊंट ने दोबारा से कहा, हम। लेकिन जैसे ही ऊंट ने ये कहा तो ये कहते हुए ही उसने अपनी पीठ देखी जिस पर उसे गर्व था। तो उसने देखा कि उसकी पीठ पर फूलते हुए एक बड़ा सा हम्प यानी कि एक कुबड़ निकल आया। फिर जिन ने उससे कहा कि क्या तुमने देखा, यही वो हम्प है जो तुमने खुद अपने आप अपने लिए बनाया है बिना किसी काम को किए हुए। आज गुरुवार है और तुमने सोमवार से ही कोई भी काम नहीं किया है जब से काम शुरू हुआ है, तो अब तुम जाकर काम करोगे। तो ऊंट ने कहा, मैं कैसे काम करूं, मेरी पीठ पर तो ये हम्प यानी कि कुबड़ निकल आया है। तो जिन ने कहा कि इसका एक उद्देश्य है, ये सब उसी वजह से है जो तुमने शुरू में तीन दिन काम नहीं किया था। अब तुम बिना खाना खाए हुए तीन दिन तक काम कर सकोगे, क्योंकि तुम अपने हम्प की वजह से जिंदा रह सकते हो और तुम ये नहीं कहोगे कि मैंने तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं किया। फिर जिन ने उससे ये भी कहा कि अब इस रेगिस्तान से बाहर निकलो और उन तीनों के पास जाओ और जाकर कोई काम करो। और फिर वो जो ऊंट होता है वो उन तीनों का साथ देने के लिए वहां से चला जाता है। और उस दिन से आज तक ऊंट के हमेशा से पीठ पर एक हम्प निकला हुआ है।
जिसे हम हम्प कहते हैं, ताकि उसकी भावनाओं को कोई ठेस ना पहुंचे। लेकिन अभी तक वो उस काम को पूरा नहीं कर पाया है जो उसने शुरुआत के तीन दिन छोड़ दिए थे जब दुनिया शुरू हुई थी, और आज तक वो ये नहीं सीख पाया है कि कैसे व्यवहार किया जाए। तो इसी के साथ हमारा ये चैप्टर समाप्त होता है। Thank you.